एक बार की बात है, किसी जंगल में एक शेर रहता था, जो कि अपने शक्ति के दम पर रोज नए नए शिकार करता था, फिर उन्हें खाकर अपने जीवन का अच्छे से गुजारा कर रहा था। तभी एक दिन की बात है, एक मरियल सा सियार जो कि कई दिनों से भूखा था, वह शेर के पास जाकर बोला, महाराज आपकी जय हो, आप हमें अपनी शरण में ले लीजिए और अपना दास बना लीजिए, आप जो कहेंगे वैसे आपकी सेवा करेंगे। इसके बदले जो भी आप बचा खुचा खाना देंगे उसी को खाकर अपना जीवन गुजारा कर लेंगे। सियार की ये सब बातें सुनकर शेर को दया आ गई और फिर सियार को अपने सेवा के लिए रख लिया। और इस तरह शेर जो कुछ भी शिकार करता था, उसके खाने के बाद जो कुछ भी बचता था सियार को खाने के लिए दे देता था, जिसे खाकर वह धीरे धीरे मोटा ताजा हो गया। और फिर वह सियार खुद को शेर के जितना ही ताकतवर भी समझने लगा था। एक दिन की बात है, और सियार अपना रौब झाड़ते हुए शेर से बोला, महाराज अब मैं आपकी तरह ताकतवर हो गया हूँ और आपकी तरह शिकार भी कर सकता हूँ, इसलिए अब आप आराम कीजिए और मैं आपके लिए शिकार करूंगा। सियार की सब बातें सुनकर शेर को यकीन आ गया कि सियार को अपने अंदर घमंड आ गया है। लेकिन फिर भी शेर ने उस सियार को समझाते हुए बोला, तुम भले ही पहले की तुलना में मोटे ताजे हो गए हो, लेकिन शेर जितनी तुम्हारे अंदर ताकत नहीं आ सकती है, इसलिए तुम शिकार करने की बात छोड़ दो और जो मैं शिकार करूँगा उसी से अपना गुजारा करना। लेकिन उस घमंडी सियार को शेर की ये सब बातें तनिक भी पसंद नहीं आई और फिर सियार बोला, महाराज आज मैं आपके लिए शिकार करता हूँ, आप मेरे साथ आइए, मैं आपको आज अपनी ताकत दिखाता हूँ। फिर सियार और शेर एक ऊंची पहाड़ी पर गए जहाँ नीचे उन्हें ढेर सारे हाथियों का झुंड दिखाई दे रहे थे। फिर सियार बोला, महाराज आप देखते जाइए, आज मैं अपने से कई गुना बड़े जानवर का शिकार करके दिखाता हूँ। यह बात सुनकर वह शेर सियार को एक बार फिर से समझाने की कोशिश की, लेकिन वह ताकत के घमंड में चूर सियार शेर की एक न सुनी। फिर वह घमंडी सियार ऊंची पहाड़ी से हाथी के ऊपर कूद गया, लेकिन इतने में हाथी पीछे हट गया, जिससे वह सियार धड़ाम से हाथी के पैरों के आगे गिरा, जिसे उसके शरीर की हड्डियां टूट गई। फिर इतने में हाथी ने अपना एक पैर हाथ के ऊपर रख दिया, जिस कारण से उस सियार के तुरंत ही प्राण पखेरु निकल गए और फिर इस सियार बिना मौत के ही अपने घमंड के चलते मारा गया, जिसे देखकर शेर ने कहा, जो घमंडी होते हैं उनकी बुद्धि भी हर ली जाती है, फिर उनकी यही दुर्गति होती है और बिना बात के बिन मौत मारे जाते हैं।
कहानी से शिक्षा। इस कहानी से हमें यही शिक्षा मिलती है, हमारे अंदर चाहे कितनी भी शक्ति क्यों ना आ जाए, लेकिन कभी भी अपनी शक्ति पर घमंड नहीं करना चाहिए, क्योंकि घमंड का एक दिन अंत जरूर होता है।
अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।